Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं control and coordination का आगे का सेशन। अब तक हम ब्रेन के दो पार्ट्स कवर कर चुके हैं। देखिए ब्रेन कितने पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। ब्रेन के तीन मेन पार्ट्स हैं, forebrain, mid brain, hind brain. Brain के तीन मेन कौन से पार्ट्स हैं? Forebrain, mid brain, hind brain. Forebrain यानी ऊपर का दिमाग का हिस्सा, मिड ब्रेन यानी कि मिडल ब्रेन, और हिंड ब्रेन में आपका आता है cerebellum, pons varolii and medulla oblongata. तो हम स्पेसिफिकली पढ़ रहे थे फोर ब्रेन के बारे में। फोर ब्रेन आगे फर्दर डिवाइडेड है तीन पार्ट्स में। पहला है राइनेनसेफेलॉन, जिसको बोला गया है ऑल्फैक्टरी लोब्स, जो मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था डायग्राम की मदद से। फिर सेकंड आता है टेलेनसेफेलॉन। टेलेनसेफेलॉन का दूसरा नाम है सेरिब्रम। सेरिब्रम आपके ब्रेन का 85% कंस्टिट्यूट करता है। तो सेरिब्रम के बारे में भी हम डिटेल में पढ़ चुके हैं, फंक्शंस क्या होते हैं सेरिब्रम के, सेरिब्रम कैसे लोकेटेड होता है, सेरिब्रम के बाहर की लेयर्स को हम क्या बोलते हैं, सेरिब्रम के पास जो एक पर्टिकुलर न्यूक्लियाई होता है, सेरिब्रल न्यूक्लियाई, उसका क्या फंक्शन है, कॉर्पस कलोजम का क्या फंक्शन है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ चुके। फिर उसके बाद हमने देखा diencephalon के बारे में। diencephalon क्या होता है? सेरिब्रम के नीचे जो प्रेजेंट होता है, सेरिब्रम के फ्लोर के नीचे, कॉर्पस कलोजम के नीचे जो वेंट्रिकल है उसके पास आपका diencephalon प्रेजेंट रहता है। diencephalon का पहला पार्ट है एपिथैलेमस। एपिथैलेमस पीनियल ग्लैंड से कनेक्टेड होता है और एपिथैलेमस से ही बहुत सारे कोरॉइड प्लेक्सस निकलते हैं, यानी ब्लड कैपिलरीज जो ब्रेन के नॉन वास्कुलर लेयर्स तक ब्लड पहुंचाने का काम करते हैं, यानी सी एस एफ प्रोड्यूस करने का काम करते हैं। फिर आपका आता है थैलेमस। थैलेमस के क्या फंक्शंस है वो भी हम देख चुके हैं। वो ब्रेन के दो पार्ट्स को कनेक्ट कर रहा है, अपर पार्ट और मिडल ब्रेन को थैलेमस की मदद से कनेक्ट किया जाता है। ठीक है, थैलेमस वाला पार्ट थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन अगर आपने वीडियो को दो से तीन बार देखा होगा तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और लास्ट पार्ट आता है diencephalon का hypothalamus. एपिथैलेमस यानी ऊपर का part, middle part is thalamus और नीचे वाला पार्ट is hypothalamus. तो hypothalamus कैसे दिखाई देता है, मतलब समझो ये आपका ऊपर की तरफ ऐसे थैलेमस है, तो इसके नीचे ये अगर थैलेमस है तो इसके नीचे यहाँ पर, यहाँ पर आपका hypothalamus प्रेजेंट होगा। हाइपो मतलब क्या होता है, बिलो, ओके। तो थैलेमस के नीचे आपका hypothalamus प्रेजेंट होता है और hypothalamus का बहुत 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 इंपॉर्टेंट रोल है। तो आज हम पढ़ेंगे hypothalamus की थ्योरी के बारे में इन डिटेल कि hypothalamus दिखता कैसे है और उसके फंक्शंस क्या-क्या हैं। देखा जाए तो hypothalamus आपके दिमाग मतलब आपकी बॉडी का सबसे ज़्यादा मास्टर ऑर्गन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Master organ. It is considered to be the master gland और master organ of your body which controls major functions of your body. Okay, तो आर यू रेडी? ओके, तो चलिए देखते हैं इसकी थ्योरी से क्या दिया गया है हमको यहाँ पर थ्योरी में। फर्स्ट पॉइंट क्या बताया गया है, It forms a floor of diencephalon. क्या बोला गया हमको कि ये hypothalamus कहाँ पर प्रेजेंट रहता है? Diencephalon के फ्लोर पे, मतलब थैलेमस के नीचे। ऊपर है एपिथैलेमस की लेयर है, एपिथैलेमस से पीनियल ग्लैंड बन रहा है, मतलब ये देखो ऐसे एपिथैलेमस है और इससे ऐसे पीनियल ग्लैंड बन रहा है। फिर इसके नीचे ऐसे हाइपोथैला, ये अपना थैलेमस है, this is epithalamus, this is pineal gland. देखो ये पी जैसा दिखाई दे रहा है, इसीलिए आप इसको पीनियल ग्लैंड बोल सकते हो। This is thalamus और इसके नीचे यहाँ पर प्रेजेंट है आपका hypothalamus. Okay, so it forms a floor of diencephalon, मतलब ये आपके diencephalon के बेस में प्रेजेंट है। Richly supplied with blood vessels. Hypothalamus के पास बहुत ज़्यादा ब्लड वेसल्स सप्लाइड होते हैं। कैसे ब्लड वेसल्स सप्लाइड होते हैं देखो, कैसे आर्टरीज, ये डायग्राम देखो, ये डायग्राम जो मैंने आपको बताया, इस डायग्राम में आपको ब्रेन के अलग अलग पार्ट्स बताए गए हैं, मतलब थैलेमस, फिर उसके नीचे मिडल रीजन। आपको थैलेमस और hypothalamus शायद अच्छे से लेबल नहीं किया गया है, बट वो सेरिब्रम के नीचे प्रेजेंट होता है। मिड ब्रेन का लेबलिंग किया है, मिड ब्रेन के जस्ट ऊपर hypothalamus होता है। तो मिड ब्रेन, मिड ब्रेन के बाद पॉन्स वेरोली, पॉन्स वेरोली के बाद मेडुला ऑब्लोंगेटा, फिर उसके बाद सेरिबेलम। तो देखो किस तरीके से मिड ब्रेन से होते हुए ब्लड वेसल्स hypothalamus तक पहुंच रही हैं। तो hypothalamus के पास बहुत सारी जगह से ब्लड वेसल आती है, एपिथैलेमस की ब्लड वेसल्स आती हैं, नीचे से ब्लड वेसल आती है। तो hypothalamus के पास बहुत ज़्यादा ब्लड वेसल्स होने के वजह से हम उसको वास्कुलर ऑर्गन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? Vascular organ. Vascular organ मतलब क्या होता है? जिसके पास बहुत ज़्यादा ब्लड वेसल का सप्लाई होता है। तो hypothalamus is richly supplied with blood vessels. क्या बोला गया है हमको इधर पे कि hypothalamus के पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स हैं, जिसके वजह से ब्रेन के अंदर जो सीएसएफ पहुंचना चाहिए, जो न्यूट्रिएंट्स पहुंचना चाहिए, वो आराम से पहुंच जाता है। और इसीलिए इन ब्लड वेसल्स को हम बोलते हैं हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल पोर्टल वेन। ये वर्ड का मतलब क्या है जो मैंने रेड कलर का स्पेसिफिकली बोल्ड करके लिखा है। हाइपोथैलेमो यानी कि जो ब्लड वेसल्स hypothalamus से कनेक्टेड हैं। हाइपोफिसियल, हाइपोफिसियल मतलब क्या होता है? जो आपका पिट्यूटरी ग्लैंड है, जो आपका पिट्यूटरी ग्लैंड है, उस पिट्यूटरी ग्लैंड के बाजू से होते हुए जो ब्लड वेसल्स निकल रही हैं और कुछ ब्लड वेसल्स पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर से निकल रही हैं, तो उसको हम बोलते हैं हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल। हाइपोफिसियल यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड। हाइपोफिसियल का मतलब क्या होता है? Pituitary gland. तो hypothalamus और पिट्यूटरी ग्लैंड से कनेक्टेड होके जो ब्लड वेसल्स निकल रही हैं और ब्रेन में न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने का काम कर रही हैं, तो उसको हम बोलते हैं hypothalamo hypophyseal portal vein. Portal यानी कि ट्रैवल करना। तो ये जो आर्टरीज हैं, ये जो वेसल्स हैं, आप वेन बोलो या आर्टरी बोलो, जो ब्लड वेसल्स हैं, ये ब्लड वेसल्स hypothalamus के पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट होती हैं and it helps in feedback mechanism for hormonal control. देखो hypothalamus के पास जो ब्लड वेसल्स हैं वो ब्लड वेसल्स न्यूट्रिएंट्स देने का काम करेंगी, और हाइपोफिसियल यानी पिट्यूटरी ग्लैंड से जो नर्व्स निकल रही हैं वो वेन्स जो पिट्यूटरी ग्लैंड की वेन्स है, वो वेन्स हार्मोनल कंट्रोल करने में मदद करेगी। ये जो लाइन बोली गई है ना, it helps in feedback mechanism for hormonal control, इस लाइन का मतलब क्या है? आपकी बॉडी में कौन सा हार्मोन कब प्रोड्यूस होना चाहिए, पिट्यूटरी ग्लैंड से जो बनता है। पिट्यूटरी ग्लैंड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्लैंड है हमारी बॉडी की, जिससे बहुत सारे हार्मोन्स बनते हैं। ओके, सो पिट्यूटरी ग्लैंड से कब कौन सा हार्मोन बनेगा ये भी hypothalamus डिसाइड करता है। कौन डिसाइड करता है? hypothalamus डिसाइड करता है, क्योंकि hypothalamus is directly connected to pituitary gland. आप ऐसा बोल सकते हो जैसे एपिथैलेमस से पीनियल ग्लैंड निकलता है, वैसे hypothalamus से ही पिट्यूटरी ग्लैंड निकलता है। आपको देखो यहाँ पर डायग्राम प्रॉपरली दिखाया गया है कि किस तरीके से पिट्यूटरी ग्लैंड एक्सटेंडेड होके बताया है। देखो hypothalamus है, hypothalamus के नीचे से दो, मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड है, पिट्यूटरी ग्लैंड के दो पार्ट्स बताए गए हैं, एक एंटीरियर पिट्यूटरी और एक पोस्टीरियर पिट्यूटरी। और ऊपर की तरफ देखो क्या लेबल किया गया है, ऊपर की तरफ ऑप्टिक चियाज्मा लेबल किया गया है। ऑप्टिक चियाज्मा मतलब क्या होता है, hypothalamus के आगे के पार्ट में आपके नर्व फाइबर्स कनेक्टेड है। hypothalamus के आगे मतलब hypothalamus के आगे नर्व फाइबर्स कनेक्टेड है और नीचे की तरफ hypothalamus के नीचे की तरफ आपका पिट्यूटरी ग्लैंड कनेक्टेड है। पिट्यूटरी ग्लैंड भी दो टाइप में होता है, आगे वाले पिट्यूटरी ग्लैंड को एंटीरियर बोलते हैं और पीछे वाले पार्ट को, मतलब देखो ऐसा प्रेजेंट रहता है पिट्यूटरी ग्लैंड ऐसा, तो इसको एंटीरियर पिट्यूटरी बोलते हैं, इसको पोस्टीरियर पिट्यूटरी बोलते हैं, ठीक है। और hypothalamus से जो लंबा सा hypothalamus से जो लंबा सा ऐसा स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर निकल के आ रहा है जो पिट्यूटरी ग्लैंड से एक्चुअल कनेक्टेड है, उस स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर को हम इन्फंडिबुलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? इन्फंडिबुलम। तो आपको I hope अच्छे से समझ में आया होगा कि कैसे hypothalamus हार्मोनल कंट्रोल करने में हेल्प करता है। hypothalamus से पिट्यूटरी ग्लैंड निकलता है, इसीलिए पिट्यूटरी ग्लैंड कब कौन सा हार्मोन बनाएगा ये डिसीजन hypothalamus लेता है। तो आप देखो आगे थियोरी में क्या बताया गया है, इट मेंटेन्स होम्योस्टेसिस। देखो hypothalamus के फंक्शंस हमको बताए गए हैं, ध्यान से देखना, मैंने इतनी मेहनत करके लिखा है तो आपको समझ में आना ही चाहिए। तो यहाँ पर क्या बताया गया है कि आपको आपका hypothalamus जो होता है वो होम्योस्टेसिस मेंटेन करता है। मैंने आपको लेक्चर के स्टार्टिंग में बताया था, फर्स्ट फर्स्ट पेज पे इंट्रोडक्शन में ये वर्ड दिया था, होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस मतलब क्या होता है? To maintain the internal pH and temperature of the body. Body के अंदर का पीएच और टेम्परेचर और आपका वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस, जिसको हम ऑस्मोसिस बोलते हैं, मतलब कितना सॉल्ट कितना वाटर बॉडी में मिनिमम रहना चाहिए और कैसे कैसे क्या क्या चेंजेस होने चाहिए, ये सारी चीज़ें बैलेंस करने का काम किसका होता है? hypothalamus का। So it maintains homeostasis, that is equilibrium of the body. Equilibrium मतलब क्या होता है? बैलेंस। इक्विलिब्रियम मतलब क्या होता है? Balance of the body internally.
And involuntary behaviour control, और अपने जो इनवॉलेंटरी ऑर्गन्स होते हैं जैसे कि हार्मोन सेक्रीशन, स्टमक कौन सा हार्मोन बनाएगा, इंटेस्टाइन कौन सा हार्मोन बनाएगा, पैनक्रियाज कौन से हार्मोन बनाएंगे, तो ये जो हार्मोनल सेक्रीशन होता है उस हार्मोनल सेक्रीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कौन कंट्रोल करता है, hypothalamus. अच्छे से समझो, बार बार बोल रही हूँ मैं। hypothalamus कहाँ पर प्रेजेंट है, diencephalon के बेस में प्रेजेंट है। उसके पास बहुत सारी ब्लड वेसल्स सप्लाइड है, इसीलिए इसको हम वास्कुलर ऑर्गन बोलते हैं। हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल पोर्टल वेन की मदद से आपका हार्मोनल कंट्रोल होता है, क्योंकि जो ब्लड वेसल hypothalamus तक पहुंचती है वो पिट्यूटरी ग्लैंड से होते हुए पहुंचती है, और पिट्यूटरी ग्लैंड hypothalamus से ही निकला है। पिट्यूटरी ग्लैंड hypothalamus का ही एक पार्ट है, इसीलिए जब तक hypothalamus नहीं बोलेगा तब तक पिट्यूटरी ग्लैंड कोई हार्मोन प्रोडक्शन स्टार्ट नहीं करेगी। ओके, ऑल राइट। hypothalamus का नेक्स्ट फंक्शन क्या है, इट मेंटेन्स होम्योस्टेसिस, यानी कि ये हमारी बॉडी का बैलेंस मेंटेन करके रखता है पीएच और टेम्परेचर का। And also it maintains involuntary behaviour control, यानी कौन सा हार्मोन कब बनेगा। Like in the cerebrum the hypothalamus also contains hypothalamic nuclei. हमने पढ़ा था सेरिब्रम में एक सेरिब्रल न्यूक्लियाई होता है। क्या होता है, न्यूक्लियस अक्यूम्बेंस, ऐसा कुछ वर्ड अगर आपको याद आ रहा होगा तो सेरिब्रम में एक सेरिब्रल न्यूक्लियाई होता है हमारे कॉर्पस कलोजम के पास एक पर्टिकुलर स्पॉट। देखो मैंने आपको बताया था कॉर्पस कलोजम के पास छोटे छोटे कॉर्टिकल ग्रैन्यूल्स होते हैं जिसको हम लिम्बिक सिस्टम बोलते हैं, तो वो लिम्बिक सिस्टम के बारे में भी हम आज पढ़ेंगे। लेकिन उसके नीचे और एक बड़ा सा रेड स्पॉट आपको बताया था जो एक्चुअली ग्रे कलर का होता है, और उसको हमने बोला था कि ये सबसे बड़ा न्यूक्लियाई है। आपके ब्रेन का जो भी मैसेज होगा वो पूरा का पूरा मैसेज थैलेमस के पास आएगा, मतलब रिले सेंटर। पूरा मैसेज पहले न्यूक्लियाई के पास आएगा, सेरिब्रल न्यूक्लियाई के पास, और फिर सेरिब्रल न्यूक्लियाई वो मैसेज थैलेमस को देगा, और थैलेमस से वो मैसेज बाकी के ब्रेन के पार्ट्स तक पहुंचेगा कि ये मैसेज फ्रंटल लोब के पास जाएगा या पराइटल लोब के पास जाएगा या ऑसिपिटल लोब के पास जाएगा। थैलेमस सिर्फ और सिर्फ एक मैसेज ट्रांसफर ट्रांसमिट नहीं करता है, वो है ऑल्फैक्टरी लोब्स। स्मेलिंग वाला सेंसेशन थैलेमस कंट्रोल नहीं करता है, वो ऑल्फैक्टरी लोब्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। बाकी सारे मैसेजेस को ट्रांसफ़र करना ये थैलेमस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसीलिए थैलेमस को हम रिले सेंटर बोलते हैं। ओके, मैसेज लेकर देना, लेकर देना, रिले रेस में यही होता है ना, एक इंसान भागता है फिर वो डंडा जो भी है वो आगे देता है, तो फिर दूसरा इंसान भागना स्टार्ट कर देता है। तो थैलेमस का भी ऐसा ही काम है, वो मैसेज लेता है और आगे वाले को देता है, लेता है और आगे वाले को देता है, इसीलिए हम उसको बोलते हैं रिले सेंटर। ओके, तो जैसे सेरिब्रम में सेरिब्रल न्यूक्लियाई था, ठीक उसी तरीके से hypothalamus के अंदर हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियाई होता है। और हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियाई क्या है? Pituitary gland. हमारे hypothalamus से जो पिट्यूटरी ग्लैंड निकल रहा है, देखो डायग्राम में ध्यान से देखो, hypothalamus से किस तरीके से पिट्यूटरी ग्लैंड निकल रहा है, तो इसी पिट्यूटरी ग्लैंड को हम हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियाई बोलते हैं। Okay, so hypothalamic nuclei in its white matter, मतलब देखो hypothalamus पूरा वाइट मैटर के बीच में प्रेजेंट है। देखो मैंने एक चीज़ बताई थी, ये आपका ब्रेन है, ओके, मतलब ये सेरिब्रम है, यहाँ पे आपका कॉर्पस कलोजम है और इसके नीचे आपका वाइट मैटर है, ठीक है। इस वाइट मैटर में यहाँ पर सेरिब्रल न्यूक्लियाई है, यहाँ पर आपका थैलेमस वाला रीजन है, यहाँ पर hypothalamus है और यहाँ पे आपका पिट्यूटरी ग्लैंड है, ठीक है। तो ये पूरा वाइट मैटर है, ये पूरा वाइट मैटर है क्योंकि न्यूरॉन्स का हेड रीजन मतलब सेल बॉडी ऊपर है और एक्सॉन वाला पार्ट नीचे है। तो जहाँ एक्सॉन रहता है वो वाइट मैटर रहता है, जहाँ सेल बॉडी रहता है वो ग्रे मैटर रहता है। तो ये वाइट मैटर में यहाँ पर हमको ग्रे ग्रे कलर का न्यूक्लियाई जो दिख रहा है, this is nothing but pituitary structure. ये आपका क्या है, पिट्यूटरी का स्ट्रक्चर है, ओके। तो इसी को हम बोलते हैं hypothalamic nuclei, okay. So it is present in the white matter with neurosecretory cells. ये देखो न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स मतलब क्या होगा, न्यूरोट्रांसमीटर मॉलिक्यूल्स, मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड आपके हार्मोन्स बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और पिट्यूटरी ग्लैंड कौन से सेल्स से बना है, न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स से बना है, क्योंकि वो हार्मोन प्रोडक्शन का काम करेगा। So with neurosecretory cells involve in the production of hormones oxytocin and vasopressin. आपने पढ़ा होगा इन दो हार्मोन्स के बारे में। वेसोप्रेसिन का दूसरा नाम क्या है, एडीएच हार्मोन। वेसोप्रेसिन का दूसरा नाम क्या है, ADH hormone, anti diuretic hormone. Eleventh standard में आपको एक्सक्रीशन एंड ऑस्मोरेगुलेशन करके एक चैप्टर था जिसमें आपने पढ़ा था कि जब भी आपकी बॉडी में वाटर लेवल कम हो जाता है तो वाटर का रीअब्जॉर्प्शन करने के लिए एडीएच हार्मोन सेक्रीट किया जाता है। और ऑक्सीटॉक्सिन कब रिलीज होता है, at the time of pregnancy. तो ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट हार्मोन्स हैं जिसका प्रोडक्शन पिट्यूटरी ग्लैंड के ऊपर डिपेंड करता है। और पिट्यूटरी ग्लैंड किसके ऊपर डिपेंड करता है, hypothalamus के ऊपर डिपेंड करता है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। हाइपोथैलेमिक न्यूक्लियाई यानी कि पिट्यूटरी ग्लैंड जो hypothalamus वाले रीजन में प्रेजेंट है, okay. All right, the hypothalamus is the link between the nervous and the endocrine system. यहाँ पे क्या बोला गया है कि ये जो hypothalamus है ये दो, दो पर्टिकुलर सिस्टम के बीच का लिंक है। देखो hypothalamus देखा जाए तो ब्रेन का पार्ट है, लेकिन यहाँ पर जो पिट्यूटरी ग्लैंड प्रेजेंट है उस पिट्यूटरी ग्लैंड से बॉडी के दूसरे ग्लैंड्स डिपेंडेंट रहते हैं। तो hypothalamus जो है वो लिंक है हमारे nervous system और हमारे एंडोक्राइन सिस्टम के बीच का। एंडोक्राइन सिस्टम मतलब क्या होता है, बॉडी के वो ऑर्गन्स जो हार्मोन प्रोड्यूस करते हैं। तो कौन सा ऑर्गन कब हार्मोन प्रोड्यूस करेगा ये hypothalamus डिसाइड करता है। तो hypothalamus लिंक हुआ कि नहीं हुआ, हार्मोनल प्रोडक्शन और nervous system के बीच का लिंक है hypothalamus, क्योंकि वो एकदम बीच में प्रेजेंट है, बेस में प्रेजेंट है और hypothalamus के जस्ट नीचे मिड ब्रेन प्रेजेंट होता है। तो hypothalamus का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, it decides which hormone will be produced from which gland और which organ. So it is the link between the nervous system and the endocrine system. Endocrine system मतलब हार्मोन प्रोडक्टिंग सिस्टम और हार्मोन प्रोड्यूसिंग सिस्टम, ओके।
It has higher centres for endocrine system, मतलब hypothalamus के पास से बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स चिपके हुए हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड्स मतलब क्या होता है, जो हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं, ओके, जो पर्टिकुलर ऑर्गन तक हार्मोन लेके जाने का काम करते हैं उनको एंडोक्राइन सिस्टम बोलते हैं। Okay, all right, exocrine system के बारे में आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कि what do you know by exocrine system. Exocrine system भी हार्मोनल सिस्टम है, लेकिन उसमें वेसल्स इन्वॉल्व नहीं होती हैं। एंडोक्राइन सिस्टम में वेसल इन्वॉल्व होती है। जैसे कि अगर समझो एक एंडोक्राइन ग्लैंड ने अगर कुछ हार्मोन बनाया तो वो पर्टिकुलर ऑर्गन तक वो हार्मोन को भेजेगा। और एक्सोक्राइन सिस्टम में क्या होता है, आपका हार्मोन डायरेक्ट रिलीज होता है, वो किसी वेसल के थ्रू नहीं जाता है। मतलब पैनक्रियाज से इंसुलिन निकला तो इंसुलिन डायरेक्ट ब्लड में आ जाता है, लेकिन एडीएच या ऑक्सीटॉक्सिन ये कैसे किसी पर्टिकुलर ऑर्गन तक जाते हैं। ठीक है, ये इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था, इतना ज़्यादा इसको डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ इतना समझना है कि आपका जो hypothalamus है वो लिंक है nervous system और एंडोक्राइन सिस्टम के बीच का, मतलब nervous system यानी ब्रेन और एंडोक्राइन सिस्टम यानी हार्मोन प्रोडक्शन। तो ब्रेन डिसाइड करता है कौन सा हार्मोन कब बनाएगा और ब्रेन का कौन सा पार्ट ये डिसीजन लेता है, hypothalamus. ओके, इट रेगुलेट्स, वापस से हमको सेम चीज़ बोली गई है, होम्योस्टेसिस वाला ही पॉइंट बोला गया है। इट रेगुलेट्स हार्ट रेट, मतलब अगर प्रॉपर हार्मोन प्रोडक्शन होते रहेगा तो सोडियम कैल्शियम पोटेशियम का बैलेंस बना रहेगा, उसकी वजह से आपका हार्ट रेट भी प्रॉपर चलता रहेगा। तो हार्ट रेट यानी कि आपकी हार्ट बीट की जो स्पीड है वो मेंटेन करने का काम भी किसका होता है, hypothalamus का। So it regulates heart rate, respiration, blood pressure, body temperature, water and electrolyte balance. तो ये सारे ये सारे पॉइंट्स बैलेंस करके रखने का काम किसका है, hypothalamus का है। तो आप देख रहे हो कि hypothalamus कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी बॉडी में। It has centres for hunger, thirst, fatigue, sleep, satiety centre, secretion of glands of stomach and intestine. इसका मतलब क्या कि जब आपको भूख लगती है तो हमको भूख लगती है तो कैसे पता चल रहा है कि हमको भूख लग रही है? वो एक्चुअली पेट को भूख नहीं लगती है, वो hypothalamus को भूख लगती है। क्योंकि होता क्या है, hypothalamus के पास बहुत सारे ब्लड वेसल्स हैं। ब्लड वेसल्स अपने साथ क्या लेकर आते हैं, न्यूट्रिएंट्स लेके आते हैं और ऑक्सीजन लेके आते हैं। अगर आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो रही है तो जो ब्लड hypothalamus तक आ रहा है उसके पास न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंचेगा, क्योंकि ब्लड में ही न्यूट्रिएंट नहीं है, क्योंकि बॉडी में न्यूट्रिएंट खत्म हो गया है। तो जब hypothalamus के पास न्यूट्रिएंट्स पहुंचना बंद हो जाता है तो उसको समझ में आ जाता है कि बॉडी में खाने की कमी हो रही है। तो hypothalamus हमारे स्टमक के सेल्स को इस तरीके से रिएक्ट करवाता है कि वो मतलब आवाज़ करने लगता है, हमारा पेट आवाज़ करने लगता है कि उसको खाना दो, या रिएक्शन होना स्टार्ट हो जाता है, या बॉडी में जो स्टोर्ड फूड है ग्लाइकोजन वो ब्रेकडाउन होना स्टार्ट हो जाता है। तो जब भी हमें भूख लग रही है मतलब हमारा hypothalamus एक्टिवेट हो गया है। जब भी हमको प्यास लग रही है, अगर सेल्स डिहाइड्रेट होना स्टार्ट हो जाएंगे, ड्राई होना स्टार्ट हो जाएंगे, तो hypothalamus को पता चल जाता है कि बॉडी में पानी की कमी हो रही है। तो भूख लगना, प्यास लगना, थकान होना, ये सारे के सारे किसके रिएक्शन हैं, hypothalamus के रिएक्शन है।
सैटिटी सेंटर, सैटिटी सेंटर मतलब क्या होता है, आप जब कोई चीज़ खाते हो खाते हो खाते हो और आपको जब सेटिस्फैक्शन मिल जाता है कि हश मन भर के खा लिया, मतलब समझो किसी को मैंगो खाने का मन कर रहा है और उनको जब बहुत सारे मैंगोज़ मिल जाते हैं और वो ढेर सारे मैंगो खा लेते हैं तो उनको एक तसल्ली मिलती है। तो वो जो सेटिस्फैक्शन वाली फीलिंग है, वो सेटिस्फैक्शन वाली फीलिंग भी hypothalamus देता है। कभी-कभी होता है ना, चॉकलेट खाते जाते फिर भी मन नहीं भरता है, पेट भर जाता है लेकिन मन नहीं भरता है, तो इसका मतलब आपका hypothalamus अभी तक सेटिस्फाई नहीं हुआ है। तो जब तक hypothalamus सेटिस्फाई नहीं होगा तब तक बॉडी खाती रहेगी या बॉडी को सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगा। उसको हम बोलते हैं सैटिटी सेंटर, यानी सेटिस्फैक्शन वाला centre. Secretion of glands of stomach and intestine, आपके स्टमक से कौन से जूस प्रोड्यूस होगा, कौन सा ग्लैंड कब कौन सा हार्मोन प्रोड्यूस करेगा, ये सारे के सारे डिसीजन hypothalamus के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। It also produces neuro hormones. अभी हमने देखा hypothalamus से पिट्यूटरी ग्लैंड बनता है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड से हार्मोन प्रोडक्शन होता है। So it also produces neuro hormones that stimulates the pituitary gland, यानी कि hypothalamus जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है हार्मोन प्रोडक्शन के लिए। तो इतना पार्ट आपको समझ में आया है पक्का? आगे बढ़े, लिम्बिक सिस्टम समझें। ऑल राइट ऑल राइट, तो I hope आपको प्रीवियस पार्ट अच्छे से समझ गया है। अब आगे बढ़ते हैं। आगे हमको क्या बताया गया है, दो और सिस्टम के बारे में बताया गया है जो hypothalamus से कनेक्टेड होते हैं। एक होता है लिम्बिक सिस्टम और दूसरा है पिट्यूटरी ग्लैंड वाला पार्ट। पिट्यूटरी ग्लैंड का आधा पार्ट मैंने पहले ही बता दिया, अभी लिम्बिक सिस्टम देख लेते हैं। तो लिम्बिक सिस्टम सबसे पहले देखो दिखता कैसे है। आपको डायग्राम में देखो बताया गया है कि किस तरीके से आपका लिम्बिक सिस्टम बनता है, मतलब अमाइगडाला कहाँ पर है, हिपोकैम्पस कहाँ पर है, hypothalamus कैसे है। तो ये जो लिम्बिक सिस्टम है, ये लिम्बिक सिस्टम से ऐसे ग्रैन्यूल्स प्रोड्यूस होते हैं, ऐसे मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस होते हैं जो हमारी बॉडी में इमोशंस जनरेट करने का काम करते हैं, इमोशंस को सेंस करने का काम करते हैं। सी थियोरी पढ़ते हैं तो आपको समझ में आएगा। A complex neuronal circuit called limbic system. Neuronal circuit मतलब क्या होता है, हमारे ब्रेन के मेड्यूला वाले रीजन में जो वाइट मैटर था, उस वाइट मैटर के रीजन में भी कुछ ऐसे पर्टिकुलर पार्ट हैं, कुछ ऐसे ग्रैन्युलर स्ट्रक्चर हैं जो ब्रेन के बीच में स्पॉट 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 के फॉर्म में प्रेजेंट है और उसी को हम बोलते हैं limbic system. So complex neuronal circuit called limbic system is formed by the hypothalamus amygdala. मतलब देखो कौन से कौन से ऑर्गन से आपका लिम्बिक सिस्टम बनता है। hypothalamus अमिगडाला, मतलब hypothalamus है, अमिगडाला है, पार्ट्स ऑफ एपिथैलेमस, एपिथैलेमस भी कनेक्टेड है हमारे लिम्बिक सिस्टम से, and thalamus, hippocampus and other areas. तो देखो किस तरीके से आपका लिम्बिक सिस्टम डेवलप हो रहा है। This is the diagram for proper explanation of the limbic system. अब ये लिम्बिक सिस्टम का काम क्या होता है, देखो इसके ऊपर ना आपको अभी ज़्यादा थ्योरी नहीं पढ़नी है, एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सिर्फ क्या याद रखना है, मैं जो बोल रही हूँ इसको ध्यान से सुनो। एनसीईआरटी के पोर्शन में भी इतना ही दिया है और एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको कितना याद रखना है कि लिम्बिक सिस्टम कौन से ऑर्गन से बनता है। Amygdala, parts of epithalamus, thalamus, hippocampus and other areas. देखो आपकी टेक्स्ट बुक में ये नहीं दिया है पर मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि एनसीईआरटी में ये है। अमिगडेला का फंक्शन क्या होता है, जब भी आपको डर लगता है या जब भी आपको आपके अंदर जोश आ जाता है, फियर और फाइट रिस्पॉन्स, तो वो रिस्पॉन्स एक्चुअली एमिगडेला के वजह से प्रोड्यूस होता है। एमिगडेला और हिपोकैम्पस ये दो ऐसे पार्ट है लिम्बिक सिस्टम के जो आपकी बॉडी में जब आपको डर लगता है तो आपको फाइट करने की ताकत देना, जो एपिनेफ्रिन हार्मोन होता है जिसको हम दूसरा नाम बोलते हैं, मतलब जो एपिनेफ्रिन हार्मोन होता है फियर और फाइट हार्मोन, वो हार्मोन कब प्रोड्यूस होता है, जब आपकी बॉडी का एमिगडाला एक्टिवेट हो जाता है। तो एमिगडाला देखो कहाँ पर प्रेजेंट है आपको बताया गया है। एमिगडाला का एग्जैक्ट फंक्शन नहीं पता है, बट ऐसा अज्यूम किया है साइंटिस्ट्स ने कि इसका फंक्शन है फियर और फाइट रिस्पॉन्स क्रिएट करना। मतलब जब भी आपको डर लगेगा या जब भी आप मुसीबत में होगे तो आपका एमिगडाला एक्टिवेट हो जाएगा और एमिगडाला एक्टिवेट होगा तो hypothalamus आपका एपिनेफ्रिन हार्मोन बनाएगा, जिससे आपकी बॉडी में जोश आ जाएगा और आप किसी भी मुसीबत से लड़ने के लिए रेडी हो जाएंगे। ऐसा साइंटिस्ट ने अब तक हमको कंक्लूजन दिया है। एग्जैक्ट फंक्शनिंग अभी तक नहीं मालूम कि ये कैसे होता है और क्यों होता है, क्योंकि मैंने आपको पहले ही कहा है कि ब्रेन के ऊपर बहुत ज़्यादा रिसर्च चल रही है। अभी तक हमारी कंट्री में ब्रेन ट्रांस कंट्री क्या पूरे वर्ल्ड में ब्रेन ट्रांसप्लांटेशन सक्सेसफुल नहीं हुआ है। People are still working on it. तो ब्रेन के अलग अलग पार्ट्स के ऊपर अभी तक पढ़ाई हो रही है, अभी तक उसको समझा जा रहा है। तो हर एक चीज़ का एग्जैक्ट आंसर आपको शायद पता ना चले, लेकिन एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके मेडिसिन पॉइंट ऑफ व्यू से जितना पता होना चाहिए उतना मैं आपको बता रही हूँ कि आपके थैलेमस और hypothalamus रीजन के बीच में छोटे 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 ग्रैन्युलर स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं जिसको हम बोलते हैं न्यूरोनल सर्किट, और वो ग्रैन्युलर स्ट्रक्चर मिल के लिम्बिक सिस्टम बनाते हैं। लिम्बिक सिस्टम कौन से पर्टिकुलर पार्ट से बना है, मतलब जो बीच बीच में थैलेमस hypothalamus रीजन के बीच में कुछ ऐसे पार्ट्स हैं जहाँ पर आपका एमिगडाला और हिपोकैम्पस प्रेजेंट होता है, बस उसी पार्ट को हम लिम्बिक सिस्टम बोलते हैं। और लिम्बिक सिस्टम का फंक्शन याद रखो, it appears to be responsible for emotional reactions, मतलब आपको कैसे इमोशनली रिएक्ट करना है, हैप्पीनेस, सैडनेस, डर, जोश, energy. So it is responsible for the control of emotional reactions, motivational drives and memory. मतलब आपको जब एकदम से ज़्यादा जोश आ जाता है, मोटिवेशन आ जाता है कि अब मैं ये करके दिखाऊंगा, मतलब समझो आप रेस में भाग रहे हो और लोग आपको चीयर कर रहे हैं, yes you can do it, yes you can do it, तो आपके अंदर एक अलग जोश आता है। तो वो अलग जोश किसके वजह से आता है? लिम्बिक सिस्टम के वजह से। किसके वजह से आता है? लिम्बिक सिस्टम के वजह से। ओके।
तो यही दो पॉइंट्स थे लिम्बिक सिस्टम के बारे में। अब आगे वापस से देखो जो मैंने आपको पहले बताया था डायग्राम पिट्यूटरी ग्लैंड वाला, कि hypothalamus से जो पर्टिकुलर पिट्यूटरी ग्लैंड निकलता है वो कैसे बनता है। Okay, the floor of the hypothalamus continues as downward projection called hypophyseal stalk. देखो ध्यान से देखो, आपका hypothalamus जो है, यही hypothalamus नीचे की तरफ एक्सटेंड हो रहा है। hypothalamus का ही फ्लोर नीचे की तरफ एक्सटेंड हो रहा है और नीचे जाके वो पिट्यूटरी ग्लैंड का स्ट्रक्चर बना रहा है। पिट्यूटरी ग्लैंड और hypothalamus के बीच में जो ऐसे स्टॉक है, जैसे प्लांट रिप्रोडक्शन में आप कैसे पढ़ते हो, ये फीमेल का स्टिग्मा और इसी स्टिग्मा से ऐसे आपका ये निकलता है, फिर, अ, स्टॉक निकलता है और यहाँ पे आपका ओवरी रहता है, करेक्ट है। तो वैसे ही आपके ब्रेन में भी hypothalamus है, hypothalamus से एक लंबा सा, ये मैं मिटा देती हूँ, hypothalamus से एक लंबा सा स्टॉक के जैसा, एक लंबा सा ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर निकलता है, उसको हम बोलते हैं इन्फंडिबुलम या हाइपोफिसियल स्टॉक। इसी हाइपोफिसियल स्टॉक के आजू बाजू से बहुत सारी ब्लड वेसल सप्लाई होके hypothalamus तक पहुंचती है, इसीलिए हमने इसको बोला था hypothalamo hypophyseal portal vein, brain तक न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने का काम, क्योंकि hypothalamus is a vascular organ, उसके पास बहुत सारे ब्लड कैपिलरीज है। तो आपका जो hypothalamus का बेस है, वो hypothalamus का बेस क्या बना रहा है, वो स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर बना रहा है। वो स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर नीचे जाके क्या बन रहा है, पिट्यूटरी ग्लैंड बन रहा है। तो उस स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं इन्फंडिबुलम। क्या बोलते हैं उसको, हाइपोफिसियल स्टॉक बोल सकते हो या इन्फंडिबुलम बोल सकते हो, which connects it to the hypophysis. Pituitary gland का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, हाइपोफिसिस। पिट्यूटरी ग्लैंड का साइंटिफिक नेम क्या है, hypophysis. And this hypophysis is known as pituitary gland both physically and functionally by secretion of neurotransmitters. इस पिट्यूटरी ग्लैंड का एक ही काम है, हार्मोन्स प्रोड्यूस करके सेक्रीट करना, हार्मोन्स प्रोड्यूस करके सेक्रीट करना। This is the main function of pituitary gland. लेकिन पिट्यूटरी ग्लैंड के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है एडिनो हाइपोफिसिस और एक होता है न्यूरो हाइपोफिसिस। मतलब एक पार्ट में हार्मोन बनता है और दूसरे पार्ट में हार्मोन सेक्रीट होता है। इसके बारे में हम केमिकल कोऑर्डिनेशन वाले पार्ट में पढ़ेंगे, मतलब थोड़ा चैप्टर के आगे जाएंगे तो आपको केमिकल कोऑर्डिनेशन वाला पार्ट आएगा जहाँ पर सिर्फ हार्मोन्स की बात की गई है। तो पिट्यूटरी ग्लैंड का कौन सा पार्ट क्या हार्मोन बनाता है, मतलब एंटीरियर पिट्यूटरी में क्या होता है, पोस्टीरियर पिट्यूटरी में क्या होता है, ये हम आगे केमिकल कोऑर्डिनेशन वाले पार्ट में पढ़ेंगे, थोड़ा सा पेशेंस रखो, ओके। तो अब आगे क्या बताया, देखो hypothalamus जो है वो एक्सटेंड करके क्या बना रहा है, the floor of the hypothalamus is extended downwards, वो डाउनवर्ड की तरफ एक्सटेंड हुआ है। डाउनवर्ड प्रोजेक्शन मतलब नीचे की तरफ पॉइंटेड होना। सो जो hypothalamus का बेस है वो नीचे की तरफ पॉइंटेड होके इन्फंडिबुलम की मदद से पिट्यूटरी ग्लैंड बना रहा है। पिट्यूटरी ग्लैंड के दो पार्ट्स होते हैं, ओके, और उसका मेन फंक्शन क्या है, production and secretion of neurotransmitters.
अब इसके अलावा पिट्यूटरी ग्लैंड के अलावा आपको और एक चीज़ क्या देखने को मिल रही है hypothalamus के आगे की तरफ। hypothalamus के आगे की तरफ आपको क्या देखने को मिल रहा है, थोड़ा नीचे की तरफ ऑप्टिक चियाज्मा। ऑप्टिक चियाज्मा मतलब क्या होता है, आपके आईज के जो नर्व्स हैं, मतलब समझो ये आपकी आईज हैं, तो आईज से जो नर्व्स निकलती हैं वो नर्व्स क्रॉस होती हैं। वो नर्व्स कैसे हो जाती हैं, ब्रेन में जाने के बाद क्रॉस हो जाती है। तो इस आँख का कंट्रोलिंग ब्रेन के उल्टे साइड में है, मतलब लेफ्ट आई का कंट्रोल राइट ब्रेन करता है और राइट I का कंट्रोल लेफ्ट ब्रेन के पास है, मतलब ये दोनों नर्व्स ऐसे क्रॉस हो जाती हैं। तो इस क्रॉसिंग वा-, क्रॉस वाले पार्ट को हम बोलते हैं चियाज्मा। इस क्रॉस वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं, चियाज्मा। देखो, अ, ड-, डीएनए इलेवेंथ स्टैंडर्ड में सेल डिवीजन के टाइम पे आपने पढ़ा था कि जब क्रोमोसोम्स, अ, एक साथ आ जाते हैं और क्रॉसिंग ओवर दिखाते हैं तो उनके बा-, बीच में चियास्माटा प्रोड्यूस होता है। मतलब जहाँ पर क्रॉसिंग ओवर होता है, पेरेंट्स डीएनए जहाँ पर अपना अपना मटेरियल एक्सचेंज करते हैं, तो उस क्रॉसिंग ओवर वाले पार्ट को हमने बोला था चियास्माटा। सेम यहाँ पर भी वही चीज़ है, जहाँ आपके दो ऑप्टिकल नर्व्स, आपकी आंखों की दो नर्व्स ऐसे क्रॉस होती है, तो जहाँ पर ये नर्व्स मिलती हैं इस पॉइंट को हम बोलते हैं chiasma. So the inferior surface of hypothalamus also bears optical chiasma, जैसे कि आपको डायग्राम में दिखाया गया है छोटा सा part. It is, uh, seen with the help of crossing of the optic nerves. दो ऑप्टिक नर्व्स जब ऐसे आपस में क्रॉस होती हैं तो वहाँ पर एक चियास्मा प्रोड्यूस होता है। Okay, it also contains a pair of mammillary, mammillary bodies. अब ये डायग्राम ना आपके टेक्स्ट बुक में नहीं है, आपकी टेक्स्ट बुक में ये लेबलिंग नहीं करके दिखाया गया है मैमिलरी बॉडीज़ का, बट देखो ध्यान से मैंने ढूंढ के आपके लिए फ़ोटो निकाला है कि मैमिलरी बॉडीज़ कहाँ होता है। ऑप्टिक चियाज्मा और पिट्यूटरी ग्लैंड के बीच में ऐसे छोटा सा एक कर्व्ड पॉइंट होता है, उसी को हम बोलते हैं मैमिलरी बॉडी। क्या बोलते हैं उसको हम, मैमिलरी बॉडी। ये स्पेसिफिकली देखो मैमिलरी बॉडी मतलब आप ऐसा मत समझना कि वो मैम-, मैमरी ग्लैंड से इंक्लूडेड है। मैमिलरी बॉडी अलग है, मैमरी ग्लैंड्स अलग है। मैमिलरी बॉडी मतलब एक छोटा सा कर्व्ड पॉइंट, आपके ऑप्टिक चियाज्मा वाले पार्ट में ही पीछे की तरफ एक छोटा सा कर्व्ड पॉइंट देखने को मिलता है, जिसको हम मैमिलरी बॉडीज बोलते हैं, जो स्पेसिफिकली ह्यूमंस में ही पाई जाती है, मतलब मैमल्स में ही पाई जाती है, रिस्पॉन्सिबल फॉर रिकलेक्टिव मेमोरी। और ये मैमिलरी बॉडी का काम क्या है, अपनी याददाश्त बनाए रखना, मतलब पुरानी चीज़ें, बचपन में आप गांव जाते थे, नानी का गांव कैसा दिखता था, दादा का गांव कैसा दिखता था, कभी बचपन में गिर गए थे तो वो याद रहता है। तो ये जो रिकलेक्टिव मेमोरी होती है, मतलब पुरानी यादें जो रहती हैं, ये इन यादों को समेट के रखने का काम, इन यादों को जमा करके रखने का काम मैमिलरी बॉडीज़ का होता है। तो मैमिलरी बॉडी ये प्रॉपर्टी पर्टिकुलरली मैमेलियन ब्रेन्स में ही देखी जाती है, ये ऑर्गन पर्टिकुलरली मैमेलियन ब्रेन में ही देखा जाता है, और इसका फंक्शन होता है आपको आपकी मेमोरी रिकलेक्ट करके दिखाना। तो I hope आपको पूरा hypothalamus वाला पार्ट अच्छे से समझ में आया होगा। अब तक हमने जितने भी सेशंस देखे हैं, जितने भी वीडियोस देखी हैं, I hope आपको उनसे हेल्प मिल रही है। देखो मैं control and coordination चैप्टर को इस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रही हूँ कि आपका एम का बेस क्लियर हो जाए और आप एंट्रेंस क्लियर कर सको। मैं महाराष्ट्र सिलेबस के साथ साथ इसमें थोड़ा सा एनसीईआरटी का सिलेबस भी ऐड कर रही हूँ, थोड़ा सा डिटेल बता रही हूँ। लेकिन जो पार्ट समझ में नहीं आता, ज़्यादा समझ में नहीं आता, उस पार्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस मत करो, आगे बढ़ो। एक पार्ट अगर आपने छोड़ भी दिया तो कोई बात नहीं है, आपका अभी का अभी मेडिसिन नहीं होने वाला है। आप एंट्रेंस दोगे, फिर सिलेक्शन होगा और फिर आपको फर्स्ट ईयर में वापस न्यूरल एनाटॉमी का सब्जेक्ट होगा, तो वहाँ पर वापस आपको डिटेल में पढ़ाया जाएगा। तो ज़्यादा स्ट्रेस मत देना, ये मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, क्योंकि इस च-, इस चैप्टर के चक्कर में आप बाकी के चैप्टर्स इग्नोर करोगे। तो फिजिक्स केमिस्ट्री भी आपको करना है, क्योंकि नीट में फिजिक्स केमिस्ट्री भी होता है। या जिनको मेडिसिन नहीं भी करना है, जिनको सिर्फ बायो पास होना है, तो उनके लिए भी ये चैप्टर में से जो पार्ट आपको समझ में आता है आप वो अच्छे से करो। hypothalamus के पार्ट से क्वेश्चंस आते हैं तो hypothalamus को अच्छे से पढ़ो। एपिथैलेमस में से इतने क्वेश्चंस नहीं आते हैं। थैलेमस को रिले सेंटर बोलते हैं, इतना याद रखो। तो जो जो पार्ट इंपॉर्टेंट है वो वो पार्ट पढ़ो, जो समझ में आता है वो पढ़ो, जो ज़्यादा समझ में नहीं आता है उसको दो से तीन बार देखो और आगे बढ़ो, ठीक है। मैं अपना पूरा ट्राई करती हूँ आपको बेस्ट से बेस्ट एक्सप्लेनेशन देने का, फिर भी अगर कोई कमी रह जाती है तो मैं ट्राई करूँगी कि अपने अंदर और इम्प्रूवमेंट कर सकूँ, आपको बेटर क्वालिटी एजुकेशन दे सकूँ। तो ठीक है, चलिए मिलते हैं जल्दी। Thank you, stay tuned, see you soon.